बिग बॉस 13 खत्म होने के बाद खत्रों के खिलारी सीजन 10 लोगों का फेवरिट शो बन गया है शो के फिनाले में तो अब वक्त है लेकिन फिनाले के इस जंग को लेकर बहुत बड़ा खुलासा हो गया है जी हां और ये खुलासा किसी कंटेस्टन या मेकर ने नहीं बलके ख फिनाले के इस जंग को लेकर कयासो का नया जलजल आ गया है लोग ये बोलने लगे हैं कि फिनाले में तीजस्वी वर्सेस करिश्मा होगा और इन दोनों ही हसीनाओं में से कोई एक इस टाइटल को अपने नाम करेगा दरसल हुआ ये है कि शो के पिछले एपिसोड में हैरत संगे स्टन देखने को मिले पुराने सीजन के आइकॉनिक स्टन को दिये गए सभी ने अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दी लेकिन रोहित करिश्मा और तेजस्वी की परफॉर्मेंस से काफी इंप्रेस हुए ऐसे में उन्होंने ये कह दिया कि इन दोनों हसीनाओं में शो क कि फाइनलिस बनने का टैलेंट उन्हें नज़रा रहा है बस फिर क्या फैंस के बीच ही चरचाय तेज हुई कि फाइनल जंग हो ना हो करिश्मा और तेजस्वी के बीच ही हो सकती है और ये दोनों शो की फाइनलिस जरूर वनेंगी उधर आप ये भी जानते हैं कि ये शो बुलगेरिया में कुछ महीने पहले शूट हो चुका है ऐसे में इस दोराद सीजन का विनर भी मिल चुका है हाला कि विनर के नाम पर फिलहाल सस्पेंस है लेकिन विनर के नाम के खुलासे के तमाम कयासों के पीच करिश्मा और तेजस्वी का नाम सामने आना अब बड़ा इशारा माना जा रहा है शो के फाइनल जंग को लेकर खेर अगर हम भी देखे शो के अब तक के स्टन्स और एपिसोड तो गौर करने वाली बात यह है कि करिश्मा और तेजस्वी दोनों ही शो की सबसे मजबूत खिला रही हैं दोनों ने सारे स्टन्स बक्खू भी निफाए और ऐसे में इन दोनों का फाइनल तक पहुचना ओडियन्स को अब संभब लग रहा है खास बात यह है कि शो के लास्ट एपिसोड में करिश्मा और तेजस्वी ने एक स्टन्स साथ में किया और उनोंने जीता भी दोनों की एनरजी और फेरलेस अंदाज देगकर रोहिट शेटी खुद को इन दोनों की तारीक करने से लोक नहीं पाई तेजस्वी के साथ तो रोहिट का शुरुआत से ही खासा बॉर्ण देखने को मिला लेकिन अब करिश्मा का नाम सर्प्राइस की तरह सामने आया है हलाकि क्या वाकाई फाइनल जंग करिश्मा और तेजस्वी में होगी यह आने वाला वक्त बताएगा लेकिन इन दोनों के बहतरिन स्टन्स को देखने के बाद इतना जरूर कहा जा सकता है कि इन दोनों की जर्णी शो में काफी आगे तक जरूर जाएगी बहराल आप इसके बारे में क्या कहेंगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगे